ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सावन का सोमवार महाशुभ योग। आज मैं आपको पांच दीपक का महा उपाय बता रहा हूं। श्रावण सोमवार के दिन आपको इच्छा पूर्ति पांच दीपकों का उपाय करना है। इससे आपकी पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। सावन मास में भगवान शिव की पूजा का, दीपदान का विशेष महत्व होता है। सावन मास में किए गए प्रत्येक उपाय का कई गुना लाभ मिलता है। आप पुत्र प्राप्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए, सफलता के लिए, किसी भी कार्य के लिए भगवान शिव की पूजा करें। भोलेनाथ इस महीने में विशेष प्रसन्न रहते हैं और अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। दोस्तों, अगर आपको किस्मत को बदलना है तो भोलेनाथ की पूजा आपको जरूर करनी चाहिए। बड़े बड़े कष्ट दूर हो जाते हैं, बड़ी बड़ी परेशानियां दूर हो जाती हैं। उसमें भी अगर सावन मास हो तो इसकी तो महिमा ही निराली है। सावन मास के सोमवार हैं, उनकी महिमा का वर्णन नहीं किया जा सकता। सोमवार के दिन सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल डालकर के स्नान करें। उसके बाद में जब आप स्नान कर लें, सूर्यदेव को अर्घ देना है। फिर आपको सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद में अपने हाथ से आटे के पांच दीपक बना करके तैयार करने हैं। पांच बेलपत्र ले लेने हैं। साथ ही आपको प्रत्येक बेलपत्र पर रखने के लिए पांच पांच चावल के दाने ले लेने हैं। एक लोटा जल, उसमें गंगा जल डाल लें और प्रसाद के लिए भी आप कुछ सफेद मीठा ले लें। सबसे पहले आपको भगवान शिव जी को नमस्कार करना है। उसके बाद में गंगा जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। उसके बाद भगवान को भस्मी अर्पण करें। उसके बाद में जो बेलपत्र आप लेके गए हैं, प्रत्येक बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय आपको लिखना है और एक एक बेलपत्र पांच पांच चावल के दाने उस पर रख करके शिवलिंग पर अर्पण करेंगे। पांचों बेलपत्र अर्पण कर देंगे। उसके बाद में भगवान को पुष्प अर्पण करेंगे। पुष्प अर्पण करने के बाद में भगवान के सामने आपको पांच दीपक जला देने हैं। पांच दीपक जलाते समय दीपक के नीचे चावल जरूर रखने हैं। ये बात का विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि दीपक को बिना आसन के नहीं जलाना चाहिए। उनको आसन अर्पण किया जाता है, तब दीपक को जलाया जाता है। दीपक जलाने के बाद में ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जाप करना है। उसके बाद भगवान शिव को गाय का घी डाल करके सफेद मीठे पर वह अर्पण करें। यह उपाय इतना चमत्कारी है, इस उपाय के करने से हर मनोकामना पूरी होती है। जब आप ये उपाय कर रहे हो तो उस समय आपको अपनी इच्छा बोलनी है। जो भी आपके मन में कामना है, आप सकाम भाव से भगवान की पूजा कर रहे हैं तो आपको उस इच्छा के बारे में जरूर बोलना है जिस कार्य के लिए आप यह उपाय कर रहे हैं।
भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामना पूरी करेंगे। इस बार बहुत बड़ा योग बन रहा है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आप ये उपाय ज़रूर करें, आपको विशेष लाभ मिलेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही आप इस दिन रुद्राक्ष भगवान शिव को अर्पण करके और उस रुद्राक्ष को भी धारण कर सकते हैं।